आज के दिन सबसे पहले मेरे साथ मिलकर आपको माँ सरस्वती को प्रणाम करना है। आज पढ़ाई की, करियर की बात होगी और साथ ही साथ हर हाउसवाइफ के बजट को कंट्रोल में रखने की बात भी होगी। आज मैं आपको वो उपाय बताने वाली हूँ जो वास्तु टिप देने वाली हूँ, जिससे आप पढ़ाई में अव्वल बनेंगे। बसंत पंचमी के दिन आपको शानदार पैसे वाली नौकरी दिलाने वाले तरीके भी बताए जाएंगे। साथ ही आज आपकी गर्दन की बात भी होगी। आपकी गर्दन आपकी इज्जत बढ़ा सकती है, आपको सफल बना सकती है। ये कैसे होगा, आइए जानते हैं। आज बसंत पंचमी पर मैं आपकी संतान की बात करूंगी। अगर आप पढ़ती हैं तो आपके फायदे के उपाय बताएंगे। आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपकी पढ़ाई ठीक नहीं चल रही? आपको माँ सरस्वती की आराधना पूजा करनी शुरू कर देनी चाहिए। जिस दिन आपके बच्चों का जन्मदिन हो उस समय गरीब बच्चों को किताब, कॉपी, पेंसिल, पेन का दान करना चाहिए। अगर आप किसी गरीब ज़रूरतमंद बच्चों को, स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं तो यकीन मानिए माँ सरस्वती आप पर बहुत बहुत प्रसन्न होंगी। बसंत पंचमी का अर्थ क्या होता है, आज आपको ये बताने का दिन है। अपने बच्चों को ज़रूर बताएं कि बसंत पंचमी क्या होती है, क्योंकि जब बच्चों को पता होगा तो वो अपनी परंपरा को अपनाएंगे और पढ़ाई में ध्यान देंगे। इस दिन को श्री पंचमी और सरस्वती पंचमी भी कहते हैं। इस दिन विद्या की देवी माँ सरस्वती की पूजा की जाती है। सरस्वती को बागेश्वरी, भगवती, शारदा, वीणावादिनी, वाग्देवी इस तरह से नामों से पूजा जाता है। इस दिन पीले कपड़े पहनने का खास महत्व है। यह त्यौहार सर्दियों के खत्म होने का प्रतीक है। सरस्वती माता का दिन है तो आज मैं आपसे टैलेंट की बात करूंगी और आज मैं आपको वो उपाय और वास्तु टिप बता रही हूँ जिनको अपनाना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, अच्छी नौकरी चाहते हैं, वो राशि के मुताबिक किस ओर मुंह करके पढ़ाई करें, आइए जानते हैं। मेष राशि के बच्चे पूर्व दिशा में अपना स्टडी रूम रखें तो अच्छा रहेगा। वृषभ राशि के लोग पूर्व दक्षिण यानी कि आग्नेय कोण, साउथ ईस्ट की तरफ चेहरा करके पढ़ें तो फायदा होगा। मिथुन राशि के बच्चे उत्तर या पश्चिम दिशा या फिर नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन बेस्ट रहेगी, जिसको वायव्य कोण बोलते हैं। कर्क राशि के लोग उत्तर दिशा में स्टडी रूम बनाएं तो फायदेमंद होगा।
सिंह राशि के लोग पूर्व दक्षिण यानी कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन, बल्कि साउथ साउथ ईस्ट में आपको और अच्छे और प्लेजेंट नतीजे मिलेंगे। साउथ साउथ ईस्ट मतलब साउथ ईस्ट और साउथ के बीच का एरिया। कन्या राशि के लोग साउथ में स्टडी रूम बनाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। तुला राशि के लोग वेस्ट डायरेक्शन में पढ़ाई करने से आपको लाभ ही लाभ मिलेगा। वृश्चिक राशि के लोग नॉर्थ वेस्ट या फिर वेस्ट साउथ वेस्ट में भी आप पढ़ाई कर सकते हैं, between west and south west. धनु राशि के लोग नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में पढ़ें या नॉर्थ ईस्ट की तरफ चेहरा करके पढ़ें। मकर राशि के लोग साउथ वेस्ट डायरेक्शन में बैठ के पढ़ेंगे तो स्टेबिलिटी आएगी और पढ़ाई में नंबर भी अच्छे आएंगे। कुंभ राशि के लोग वेस्ट डायरेक्शन में पढ़ें और नॉर्थ फेसिंग पढ़ें तो देखिए क्या बात होगी। मीन राशि के लोग नॉर्थ डायरेक्शन में बैठे और नॉर्थ ईस्ट की तरफ चेहरा करेंगे तो परफेक्ट रिजल्ट्स आएंगे। चलिए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या आपके बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा? एक हरे रंग के तोते वाले पोस्टर खरीद कर घर में ले आएं और उसे उत्तर दिशा में लगा दें। वास्तुशास्त्र के मुताबिक तोते की फोटो को उत्तर दिशा में लगाने से आपके बच्चों की पढ़ाई में रुचि बढ़ने लगेगी। अच्छे नंबर, अच्छी नौकरी और करियर में सफलता कौन नहीं चाहता है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि आप कुछ गलतियां कर बैठते हैं। आज सरस्वती माता का दिन है। आज आपको क्या उपाय बता रही हूँ वो ज़रूर कर लीजिए, आगे आपके बहुत काम आएंगे। ब्रह्म मुहूर्त में करें पढ़ाई। ब्रह्म मुहूर्त यानी कि अर्ली मॉर्निंग बिटवीन 3:30 टू 5, ये पढ़ने के लिए परफेक्ट माना जाता है, बहुत ही अच्छा रहता है। कहते हैं इस समय में उठकर पढ़ने से सब्जेक्ट जो है वो लंबे समय तक स्टूडेंट्स के जहन में ताज़ा रहता है। इसीलिए तो देर रात तक पढ़ाई करने से बजाय आप अर्ली मॉर्निंग उठकर पढ़ाई करें। ब्राह्मी बूटी को गले में धारण करें या फिर इसका सेवन करने से भी याददाश्त बढ़ती है। इसके सेवन से एकाग्रता भी आती है। कमरे में हरे पर्दे लगाएं। जहां आप पढ़ते हो उस कमरे में हरे रंग के पर्दे का इस्तेमाल करें। इससे मन को शांति मिलती है, साथ ही साथ कंसंट्रेशन भी आती है। जिन स्टूडेंट्स को एग्जाम में जवाब भूल जाता है वो एग्जाम में अपने पास कपूर और फिटकरी ज़रूर रखेंगे, नेगेटिव एनर्जी को हटाता है। किताब में रखें मोरपंख। जी हाँ, कठिन सब्जेक्ट की किताबों में थर्सडे के दिन मोरपंख रखें, इससे पाठ जल्दी याद होता है। इसी तरह खाते पीते हुए पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, न तो आप सही ढंग से खा पाएंगे और ना ही आप सही ढंग तरीके से पढ़ पाएंगे, कंसंट्रेशन वीक रहेगी वो अलग। ग्रुप क्लास में अगर आप ग्रुप क्लास में पढ़ते हैं तो आपको ईस्ट डायरेक्शन की ओर मुंह कर कर ही बैठना चाहिए। आपका जो चेहरा है ये ईस्ट की तरफ होना चाहिए, चाहे आप थोड़ा डायगनल होकर ही क्यों ना बैठें। स्टूडेंट्स को कोने में बैठने से बचना चाहिए। दीवार की ओर मुंह करके बैठने से स्टूडेंट्स का टैलेंट सामने नहीं आता। स्टूडेंट्स को अपने कानों को बालों से नहीं ढकना चाहिए, इससे लिसनिंग कैपेबिलिटी कम होती है। लड़कियों को भी बाल कंघा करते समय कान के ऊपर ही रखना चाहिए। ऐसा करने से स्टूडेंट्स का मन पढ़ाई में भटक नहीं जाता, एकाग्रता रहती है। बुधवार को कमरे में रखें हकीक। जी हाँ, अगर पढ़ाई में कंसंट्रेशन कम हो रहा है तो अपने कमरे में नवग्रहों के रंग के मुताबिक नौ सुलेमानी हकीक हरे रंग के कपड़े में बांध कर स्टूडेंट्स को अपने स्टडी रूम में रखने चाहिए। हर बुधवार को उन्हें फिर से बांध देना चाहिए, खोलें फिर से बांध दें, इससे पढ़ने में मन लगने लगता है। स्टूडेंट्स को अपने पढ़ाई के कमरे में पूर्व की दिशा में सरस्वती देवी का चित्र लगाना चाहिए। इसके अलावा पढ़ाई की मेज़ पर खेलने का सामान मसलन शतरंज, ताश नहीं रखने चाहिए। पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो आप ये उपाय करें। मन मारकर पढ़ने बैठते हैं तो फिर आपको मन में दस तरह की बातें आने लगती हैं और पढ़ाई नहीं कर पाते। ऐसे में रीडिंग टेबल पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर श्री यंत्र स्थापित करें। जब भी पढ़ने बैठे श्री यंत्र पर ध्यान केंद्रित करें, उसको देखें नॉनस्टॉप और फिर ओम भावाय विद्या देही देही ओम नमः मंत्र का 21 बार जाप करें। कुछ ही दिनों में पढ़ाई के प्रति रुचि, इंटरेस्ट बढ़ने लगेगा और जो भी पढ़ेंगे वो आपके जहन में लंबे समय तक याद भी रह पाएगा। इस डायरेक्शन की ओर मुंह करके पढ़ना चाहिए। स्टडी टेबल अगर अलग नहीं है तो जहां भी बैठते हैं, हॉल में, रूम में, चेहरा ईस्ट की तरफ कर लें और मुख करके पढ़ना बैठना शुरू करें ईस्ट की तरफ। इसकी तरफ चेहरा कर कर बैठेंगे तो पढ़ाई में आपका मन लगेगा। आपको पता है बड़े बुजुर्ग कहते थे कि खाना और पढ़ना एक साथ नहीं होना चाहिए। अगर आप खाने के साथ पढ़ रहे हैं या पढ़ने के साथ खा रहे हैं तो आप अपने ज्ञान और अपनी आयु को नष्ट कर रहे हैं। महाभारत में भी दिया गया है कि जो मनुष्य झूठे मुंह खाना खाता है, पढ़ता है और झूठे मुंह उठकर इधर उधर जाता है, यमराज उसकी आयु कम कर देते हैं और उसके बच्चों पर भी इसका बुरा असर पड़ता है। इस तरह से पढ़ाई करने से जो भी आप पढ़ते हैं लंबे समय तक याद नहीं रह पाता और ज़रूरत के समय ऐसी शिक्षा काम नहीं आती। आप ज़रा तीसरे महा उपाय की बात करने का वक्त आ गया है। क्या आप या आपका बच्चा बार बार याद करता है, भूल जाता है? शाम में खाना खाने के बाद बाईं तरफ ढाई घंटे के लिए लेट जाएं, फिर दाईं तरफ ढाई घंटे के लिए लेट जाएं, फिर उठकर सीधे बैठकर पढ़ना शुरू कर दें, यानी कि अर्ली मॉर्निंग पढ़ना शुरू करें। यह आपको लगातार करना है। आप खुद देखिएगा जो आपको याद नहीं रहता था वो याद रहना शुरू हो जाएगा। अरे चेहरों को नहीं, इनकी गर्दन को देखिए। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि गर्दन भी कोई देखता है। मेरी बात मानिए, गर्दन देखिए। गर्दन देखकर आप किसी की भी शख्सियत के बारे में पता लगा सकते हैं। कैसे, मुझसे जानिए।
जिनकी मोटी गर्दन होती है, समुद्र शास्त्र के अनुसार जिसकी गर्दन नॉर्मल से ज़्यादा मोटी होती है, उस पर आसानी से भरोसा नहीं किया जा सकता। ऐसे लोग क्रोध करने वाले होते हैं। पैसा होने पर इनमें अभिमान भी आ सकता है। जिनकी गर्दन बिल्कुल सीधी होती है, बिल्कुल स्ट्रेट गर्दन होती है, कर्व नहीं होता, ये स्वाभिमानी होती हैं। साथ ही ये लोग समय के पाबंद होते हैं और मॉरल के हाई होते हैं। इन पर आसानी से विश्वास किया जा सकता है। अगर गर्दन नॉर्मल से ज़्यादा लंबी हो, लंबी गर्दन हो, तो ऐसे लोग अक्सर बातूनी, मंद बुद्धि, इनस्टेबल, निराश और चापलूस होते हैं। ये अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने की आदत से लाचार होते हैं। अगर गर्दन छोटी है, आपकी हाइट के हिसाब से अगर गर्दन छोटी है, तो ऐसे लोग जो होते हैं बेसिकली अक्सर कम बोलने वाले होते हैं, मेहनती होते हैं, कंजूस होते हैं, इन पे बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं कर सकते, घमंडी भी होते हैं। ऐसे लोगों का फ़ायदा दूसरे लोग उठाते हैं, मगर इन्हें इस बात का पता भी नहीं चल पाता। अगर गर्दन सूखी है, मतलब इसमें स्किन नहीं, फ्लैश नहीं है, नसें बिल्कुल साफ दिखाई दे रही हैं, ऐसे लोग अक्सर सुस्त, कम एम्बिशियस, हमेशा बीमार रहने वाले, आलसी, क्रोधी और कम समझ वाले हो सकते हैं। ये सामान्य स्तर के लोग होते हैं और अपने जीवन से संतुष्ट भी होते हैं। अगर गर्दन ऊंट जैसी है, पतली और ऊंची और पीछे से भी बम्प निकला है, तो ऐसे लोग आम तौर पर सहनशील और मेहनत करने वाले होते हैं। इनमें कुछ लोग बहुत नौटी भी होते हैं। ये लोग अपना हित संवारने में लगे रहते हैं और समय आने पर दूसरे को धोखा भी दे देते हैं, किसी हद तक भी जा सकते हैं। अगर आदर्श गर्दन है, ऐसी गर्दन, आदर्श गर्दन का मतलब क्या हुआ? ये सुराईदार होती है, कमर जैसी शेप की होती है, जो आम तौर पर महिलाओं में पाई जाती है। ऐसी गर्दन कलाप्रिय, कोमल, ऐश्वर्य और भोग के को रिप्रेजेंट करते हैं। ऐसे लोग सुखी जीवन जीते हैं। एक और ख़ास बात, ये सब हमेशा हो ये ज़रूरी नहीं, समुद्र शास्त्र के मुताबिक आम तौर पर ऐसा होता है। कई बार आप चेहरे पर बहुत ज़्यादा ध्यान देती हैं, लेकिन अपनी गर्दन को इग्नोर कर देती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, आपकी गर्दन भी बहुत ज़रूरी है। आइए आपको गर्दन से जुड़ी खास ब्यूटी टिप देती हूँ।
ये बहुत एम्बेरसिंग हो जाता है जब हमारी गर्दन काली हो जाती है और ये बहुत बड़ा एक इशू भी है। ये बहुत, ये कुछ इन्फेक्शन नहीं है, ना ही ये कॉन्टेजियस है कि ये फैलता है, ये ठीक किया जा सकता है। ये होता क्यों है? ये मे बी आपका सन एक्सपोजर है, आपका एजिंग हो रहा है, आपका सडन वेट लॉस हो गया या आपका सडन वेट गेन हो गया और मे बी आपको कोई हार्मोनल इम्बैलेंस है, उसकी वजह से होता है। आप इसको अपने घर बैठे भी ठीक कर सकते हैं। आप मिल्क एंड उसमें रोज़ वाटर यूज़ करके उसको क्लीन कर सकते हैं। आप उसको टोन कर सकते हैं लेमन जूस से एंड कुकुम्बर से। It gives you very soothing, good soothing effect. Then उसके बाद आप इसको स्क्रब कर सकते हैं वॉलनट पाउडर को पीस कर, प्लस उसमें आप योगर्ट मिला सकते हैं, ओट मील मिला सकते हैं। ओट मील से एक अच्छी सी ब्राइटनेस आ जाती है और एक चमकीलापन भी आ जाता है।
उसके बाद आप उसको जेल से, एलोवेरा जेल से मसाज करते हैं। एलोवेरा जेल की अपनी बहुत ही एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ भी हैं। आप फिर उसके बाद उस पर पैक लगाइए जो कि आलमंड मिल्क एंड हनी का बना हुआ है, उससे आपकी टैनिंग निकल जाएगी। अगर आप इस पैक को हफ्ते में दो बार और तीन बार यूज़ करते हो और अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आप एक बार भी यूज़ करते हो तो ये आपको बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट देगा। आप अगर इसे 30 मिनट हफ्ते में एक बार और दो महीने और तीन महीने लग के कर सकते हैं तो आपकी ये गर्दन की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी और आपको काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट मिलेगा।
अब हो गया है वक्त चौथे महा उपाय को सुनने का। क्या बार बार कोशिश करने के बाद भी कंपटीशन एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा? आपको सही उपाय बताती हूँ। हनुमान चालीसा की पंक्ति, विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करबे को आतुर। इस पंक्ति का जाप कीजिए। इस पंक्ति का अर्थ यह है कि रामदूत श्री हनुमान विद्यावान अर्थात ज्ञान के भंडार हैं, गुणवान हैं, काफ़ी चतुर भी हैं। वो हर समय राम जी की सेवा के लिए तत्पर रहते हैं। हनुमान जी अपने भक्तों को श्रेष्ठ ज्ञान और गुण प्रदान करते हैं। इस भक्ति के भाव से विद्यार्थी का मन पढ़ाई में लगने लगेगा। चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, गर्दन जो है ये काल पुरुष कुंडली में ये जो एरिया है बेसिकली ये शुक्र को डिनोट करता है। अगर आप अपनी गर्दन पर आपको ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव नहीं हैं, आप में आप में अपनी वाणी को स्पष्टता से कहने की ताकत नहीं है, तो आपको सुबह उठते ही तुलसी के तीन पत्ते खाना चाहिए। ये एरिया अगर बुध और शुक्र से मिल जाएगा, आप ग्रीन चीज़ खाएंगे सुबह उठते ही जैसे तुलसी, या फिर अगर आप दही को अपनी गर्दन के यहाँ पर लगाएंगे कुछ देर के लिए और फिर इसको क्लीन ऑफ कर देंगे, तो इससे आपका शुक्र बल बलवान होगा, स्ट्रांग होगा, जिससे आपकी वाणी में मधुरता आएगी और मेस्मराइजिंग क्वालिटी भी आएगी। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल आपके फ्यूचर की बात। क्या करना है आपको राशि के हिसाब से झटपट जानिए। मेष राशि के लोग कल ज़्यादा पैसा खर्च ना करें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 50%। वृषभ राशि के लोग अपने इष्ट को याद करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। मिथुन राशि के लोग पेट का ख्याल रखें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 58%। कर्क राशि के लोग बहन से झगड़ा ना करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 52%। सिंह राशि के लोग हल्का नाश्ता कीजिए। किस्मत साथ दे रही है 54%। कन्या राशि के लोग शिवजी का नाम लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%।
तुला राशि के लोग खाने के बाद सौंफ खाएं। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 67 परसेंट। वृश्चिक राशि के लोग सूर्यदेव को जल दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69 परसेंट। धनु राशि के लोग मंदिर में श्रृंगार का सामान दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 63 परसेंट। मकर राशि के लोग गमले में पानी जमा ना होने दें। किस्मत साथ दे रही है आपका 57 परसेंट। कुंभ राशि के लोग चाय ज़्यादा ना पिएं। किस्मत साथ दे रही है आपका 53 परसेंट। मीन राशि के लोग खाने में सोयाबीन लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका कल के दिन 64 परसेंट। बात करते हैं फेसबुक के हमारे व्यूअर की। शुभम नेगी ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। वो पढ़ाई में कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, इसका उपाय जानना चाहते हैं। आज तो मैंने आपको इतने सारे कंसंट्रेशन के उपाय बताए, अदरवाइज आप त्राटक की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। त्राटक कैसे करते हैं ये आपको इजीली यूट्यूब से भी पता चल जाएगा। बेसिकली आपको एक डॉट पर फोकस करना है, आप कैंडल पे भी कर सकते हैं। इसको सिर्फ तीन से चार मिनट तक भी करने लगेंगे तो कंसंट्रेशन कमाल का हो जाएगा। अब पांचवें और आखिरी महा उपाय को जानने का वक्त आ गया है। अगर आपका बच्चा दूसरे बच्चों से ज़्यादा मेहनत करता है फिर भी नंबर कम आते हैं तो आपको क्या करना है वो जानिए। स्टूडेंट्स के कमरे में नीम की डाली लगानी चाहिए, इससे घर में शुद्ध हवा आती है और पॉजिटिव एनर्जी बहती है। बल्कि अपने घर के आसपास भी नीम लगाएं। लेकिन एक बात सभी माँ बाप बच्चे ध्यान से सुनिए कि सिर्फ उपाय करने से कुछ नहीं होगा, आपको मेहनत भी करनी होगी, तब जाकर सफलता मिलेगी। आप साथ में उपाय कीजिए, लेकिन पढ़ाई में मेहनत का कोई भी शॉर्टकट नहीं है, उसे कभी नहीं छोड़िएगा। कल मंगलवार है, कल आपको बजरंग बली की अखंड कृपा दिलाने वाले उपाय बताऊंगी, उनके चमत्कारी स्वरूप की बात भी करेंगे। मंगलवार का दिन है और बजरंग बली की बात ना हो ये कैसे हो सकता है। आप शो मिस नहीं कीजिएगा, आपके बहुत काम की इन्फॉर्मेशन होगी। अब चलती हूँ, ख्याल रखिए। Bye bye, take care.